चैनल में स्वागत है और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नए वीडियो की सूचना मिलती रहे। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, आज जिस स्टॉक के बारे में, जिस बैंक के बारे में बात करेंगे, एक गवर्नमेंट बैंक है, पीएसयू बैंक है, पब्लिक सेक्टर की, और ज़बरदस्त आज करीब बीएसई पे जो 20 मई 2019 को मार्केट बंद हो चुकी है, 344 के भाव पे ट्रेड हुआ था लास्ट, पच्चीस रुपये पैंसठ पैसे की अपसाइड के साथ बीएसई पे आठ दशमलव शून्य चार परसेंट की बढ़त के साथ। और जो लो था एक साल का दो सौ सैंतीस रुपये पचासी पैसे और हाई इसने आज बनाया है साल का तीन सौ पैंतालीस रुपये अस्सी पैसे। अब इस बैंक के मैं रिजल्ट्स दिखाऊंगा और बैंक क्या करती है आप सभी परिचित हैं, आपके अकाउंट्स भी होंगे इसमें और हो सकता है कि आपके लोन्स वगैरह भी चल रहे हों। एक गवर्नमेंट की बैंक है, इंडिया के सबसे पब्लिक सेक्टर की सबसे बड़ी बैंक है और बहुत सेवा करती है अपने देश की। जितने लोग लोन लेते हैं, कभी-कभी गवर्नमेंट माफ़ कर देती है तो फिर इनको समय पे पैसा नहीं मिल पाता सरकार की तरफ से या जहाँ से भी इनका एनपीए बढ़ जाता। और कभी-कभी इन लोगों ने कॉरपोरेट जो होलसेल बैंकिंग हो, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा आगे बताऊंगा कि रिटेल से इनको कितनी आय है और होलसेल बैंकिंग में कितने परसेंट की इनको सालाना इनका टर्नओवर होता है या जो भी इनका व्यापार होता है। तो जान लेते हैं आज हम इस ज़बरदस्त उछाल है और यहाँ पे मार्केट कैप जो है तीन लाख सात हज़ार पाँच सौ बयालीस करोड़, एक लार्ज कैप की बैंक है। और हम कंसोलिडेटेड पे हैं तो EPS earning per share बहुत ही कम है, दो रुपये अट्ठावन पैसे। पी है वन थर्टी थ्री का और इंडस्ट्री पी है वन फोर्टी थ्री की, बुक वैल्यू है दो सौ उनतालीस की, जो कि इतना बड़ा, इतनी बड़ी बैंक है तो ऑब्वियसली बुक वैल्यू अपने स्टॉक प्राइस से नीचे है, लेकिन फिर भी बुक वैल्यू काफ़ी अच्छी है। फेस वैल्यू है एक की रह गई है और डिविडेंड इन्होंने लास्ट ईयर नहीं पे किया था और डिलीवरेबल है थर्टी नाइन, करीब फोर्टी परसेंट के आसपास ज़बरदस्त डिलीवरी हुई है। यस, और आइए हम उनके क्वार्टर और एनुअल रिजल्ट्स भी देख लेते हैं। यहाँ पे अगर हम क्वार्टर पे चलते हैं पहले, हाँ तो मार्च अठारह से मार्च उन्नीस, पहले हम ईयर ऑन ईयर पे देख रहे हैं। मार्च अठारह में जो इनकी इंटरेस्ट अर्निंग थी पचपन हज़ार नौ सौ इकतालीस करोड़, वहीं मार्च उन्नीस में आए हैं बासठ करोड़ नौ सौ पचासी, जो कि बारह साढ़े बारह परसेंट के आसपास अपसाइड है। और देखिए इनका एनपीए भी जो है काफ़ी कम हुआ। मार्च अठारह में जहाँ पाँच दशमलव सात तीन था, वहीं तीन दशमलव ज़ीरो एक रह गया है, जो कि अच्छी बात है। और ग्रॉस एनपीए भी इनका कम हुआ है, तो यहाँ पे भी देखिए जहाँ इनका दस दशमलव नौ एक था परसेंट के आसपास, वहीं मार्च उन्नीस में रह गया सात दशमलव पाँच तीन परसेंट के आसपास। और ने, जो नेट प्रॉफिट है मार्च अठारह में नेगेटिव में था सात हज़ार सात सौ अट्ठारह करोड़, वहीं पॉजिटिव में हो गया, अपसाइड हो गया आठ सौ अड़तीस करोड़ ईयर ऑन ईयर पे। तो अब हम देखेंगे क्वार्टर के, तो जब हम क्वार्टर से कंपेयर करते हैं दिसंबर 18 से, तो ऑब्वियसली यहाँ पे इंटरेस्ट अर्निंग में इनको एक दशमलव एक चार परसेंट की अपसाइड है और एनपीए भी इनका क्वार्टरली कम हुआ है। तो गवर्नमेंट काफ़ी ध्यान दे रही है, बैंकों पे अंकुश लगा रही है, क्योंकि गवर्नमेंट एटलीस्ट पैसा भी सब में डालती है ना। अभी अभी मैंने सुना था दो तीन महीने पहले, अगर आपको याद हो, कि गवर्नमेंट ने कुछ अपने सरकारी बैंकों में पाँच पाँच हज़ार करोड़ रुपए दिए थे। तो सरकार का इनको सपोर्ट रहता है, इसलिए ज़्यादातर अगर इसमें जो निवेशक होते हैं तो उनको घबराने की ज़रूरत इसलिए नहीं होती क्योंकि ये ज़्यादा टूटते नहीं, इनके सपोर्ट में खड़े रहते हैं गवर्नमेंट। जैसे yes bank का देखिए आजकल क्या हाल हो रखा है। तो यहाँ पे नेट एनपीए में भी आ, थोड़ा सा नेट पे कम हुआ है और ग्रॉस एनपीए भी यहाँ पे कम हुआ है एक दशमलव एक आठ परसेंट, तो इसलिए हरे में है। और नेट प्रॉफिट में यहाँ पे क्वार्टर में जो है इनको जहाँ तीन हज़ार नौ सौ चौवन करोड़ की थी, वहीं आए हैं आठ सौ अड़तीस करोड़ के। यहाँ पे क्वार्टर में थोड़ा सा इनको लॉस है, अठहत्तर परसेंट नेगेटिव में आए हैं, लेकिन चलिए पॉजिटिव में आ गए हैं, बहुत बड़ी बात है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर हम देखते हैं, प्रमोटर्स ने थोड़ी सी होल्डिंग अपनी इंक्रीज़ की हुई, ये क्यों की है ये समझने वाली बात है। ज़ीरो दशमलव छः एक परसेंट की होल्डिंग इन्होंने यहाँ पे कम की। और government of India, president of India माननीय महामहिम साहब हैं, और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने अपनी होल्डिंग यहाँ पे इंक्रीज़ की हुई है। ये लोग बड़े शातिर होते हैं फॉरेनर्स, देखिए अच्छे अच्छे जगह जहाँ मौका मिलता है घुस के पैसे बना लेते हैं भाई। और आपकी चहेती एलआईसी भी ज़बरदस्त होल्डिंग रखती है नौ दशमलव दो एक परसेंट के आसपास। और इंडिविजुअल जो खुदरा ग्राहक हैं, हम आप जैसे लोग पाँच दशमलव एक नौ परसेंट के आसपास हैं। यहाँ पे डिविडेंड इन्होंने देखिए 2017 में पे किया था, अठारह में नहीं पे किया, हो सकता है आप प्रॉफिट में है तो अब पे करना शुरू करें। हाँ, ये मैंने कहा था कि इनकी जो रिटेल बैंक से इनको 43% है, कॉर्पोरेट होलसेल बैंकिंग, तो कॉर्पोरेट तो आपको पता था कि इन्होंने कितने लोगों को लोन दे रखा था, किंगफिशर को भी दे रखा था, विजय माल्या साहब को भी, अगर जहाँ तक मैं मतलब समझता हूँ, सुना मैंने। और ट्रेजरी से इनको twenty seven point nine percent और फर्स्ट अपनी इंडस्ट्री में है PSU government public service bank. और एसबीआई 1806 से ये काम कर रही है, बहुत पुरानी बैंक है अपने भारत की।
अब रिटर्न पे देख लेते हैं। रिटर्न यहाँ पे जिन्होंने 10 सालों पहले पैसे लगाए थे 1 लाख, तो उनका मात्र रह गया है 93, यानी कि तिरानवे हज़ार रह गया, 93%। जिन्होंने 5 साल पहले इसमें पैसे, हाँ सॉरी, हाँ, जिन, जिन्होंने 1 लाख रुपए लगाए थे तो उनका हो गया 1,93,000, यानी 93.53% की रिटर्न है, माफ़ी चाहूँगा। और जिन्होंने 5 साल पहले पैसे लगाए थे तो उनका 36% रिटर्न है। 4 साल पहले वालों को 17% की रिटर्न है। 3 साल पहले वालों को 101, ये थोड़ा ज़बरदस्त है। 2 साल पहले जिन्होंने पैसे लगाए थे उनको ग्यारह दशमलव नाइन टू परसेंट के आसपास का रिटर्न है। और 1 साल पहले जिन्होंने लगाए थे उनको ज़बरदस्त अच्छा रिटर्न है, 44% के आसपास। जनवरी में जिन्होंने पैसे डाले थे 16%, और जिन्होंने 6 महीने पहले लगाए थे उनको 21%, 3 महीने पहले जिन्होंने लगाए थे पैसे उनको 28%, 1 मंथ में 10% के आसपास, 1 वीक में 12% के, और 1 डे मतलब आज इसलिए स्पेशल डे है क्योंकि आज एग्जिट पोल के में बताया गया कि जो हमारी वर्तमान सरकार है वही फिर से आने वाली, इस वजह से हमारा जो sensex है ज़बरदस्त भागा है और काफ़ी 1400 के आसपास जो है पॉइंट अंक ऊपर है। तो इस वजह से सारे पीओसीयू भी और कुछ अच्छे स्टॉक्स भी ज़बरदस्त बढ़त के साथ बंद हुए हैं। तो एक ही दिन में उन्होंने सात दशमलव नाइन नौ सात परसेंट के आसपास का रिटर्न दे दिया, जो कि एक प्रतिष्ठित फिक्स डिपॉजिट का रिटर्न है। एनीवेज, अब इस पर मैं दो चीज़ें और बताना चाहूँगा। पहली चीज़ तो भारतीय स्टेट बैंक के बारे में मैंने कब बताया था आपको मैं दिखा देता हूँ। मैंने एक वीडियो बनाया था जब मैंने, ये तारीख़ है 25 फरवरी 2019 को, और टाइटल था SBI State Bank of India share review long term shares LTS, और 35 लोगों ने इस वीडियो को देखा था। तो 35 लोगों जिन्होंने देखा था उस, उस समय उस कंपनी का भाव जो ट्रेड कर, इस बैंक का भाव जो ट्रेड कर रहा था 270 रुपये, और मैंने इस पॉइंट पे कहा था नौ बज के नौ मिनट बाईस सेकंड पे कि जिनको लेना है इस समय ले सकते हैं, लेकिन जब तीन साढ़े तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास जब उनको शेयर का प्राइस पहुंच जाए तो वो चाहे निकल सकते हैं, उनको अगर 70 रुपये पर शेयर के हिसाब से मुनाफा हो रहा है तो, या फिर आगे के क्वार्टर में जो रिजल्ट्स आएंगे उस पर निर्भरता है कि आप कितने दिन और बने रह सकते हैं। तो ये मैंने सिर्फ इसलिए बताया कि चलिए SBI bank ने रिटर्न तो दिया अच्छा, और मेरा भी अनुमान सही निकला। हालांकि मैं प्रेडिक्ट नहीं करता, कोई भी नहीं प्रेडिक्ट कर सकता कौन सा शेयर कितना रिटर्न देगा। अब इसमें जो नई बाइंग है वो थोड़ा सा अवॉइड करें, सावधान रहें। फ्रेश बाइंग के लिए मैं बिल्कुल सलाह नहीं दे रहा हूँ क्योंकि अभी काफ़ी ऊपर आ चुका है और ज़्यादा से ज़्यादा ये 400 मान लीजिए पहुंच गया तो बड़ी बात होगी। और पीएसयू है, गवर्नमेंट बैंक्स हैं, तो ज़्यादा इनसे मैं उम्मीद नहीं करता कि लॉन्ग टर्म के लिए आपको ज़बरदस्त मुनाफा कमवाएंगे। ऐसा, ऐसी बहुत सारी और भी बैंकें हैं जो आपको अच्छा रिटर्न भी दे सकती हैं। लेकिन नो डाउट मैं बैंक के अगेंस्ट में नहीं हूँ, बहुत अच्छी बैंक है और हर मामले में अच्छी बैंक है, लेकिन हम तो पैसे कमाने के लिए यहाँ बैठे हैं ना। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में शॉर्ट टर्म के लिए जो हैं वो चाहें तो अपने हिसाब से, अपने स्टडी के हिसाब से, लेकिन और नीचे मिले तो ठीक है। अभी तेईस मई तक रुक जाते हैं, आगे क्या स्थिति होने वाली है। ऐसा, ऐसा कभी नहीं होता मार्केट में कि एक तरफा भागती है। अगर मान लीजिए sensex ज़बरदस्त, आज भी हज़ार पॉइंट, कल भी हज़ार पॉइंट, परसों भी हज़ार, ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर वो ऊपर बहुत ज़्यादा जा रही है तो वो करेक्ट भी करेगी अपने आप को, नीचे भी आएगी। तो कहीं ऐसा ना हो कि आप ऊपर के लेवल पे फंस जाएं और फिर आपका पैसा, आ, फंसा रहे और आप छटपटाते रहें। तो इस वजह से, आ, फ्रेश बाइंग के लिए बिल्कुल भी सलाह नहीं। जो लोग होल्ड हैं वो चाहें तो थोड़ा थोड़ा मुनाफा अपना बुक कर सकते हैं। हालांकि, आ, जिन्होंने मेरा वीडियो देखा होगा तो वो संभवतः कुछ लोगों ने अगर बाइंग की होगी। एनीवेज, बस यही मुझे कहना था, मुझे आपको रिजल्ट्स दिखाने थे SBI bank के। तो बने रहिए हमारे साथ जब तक हम एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे। और दोस्तों, मैं एक डिस्क्लेमर देना ज़रूरी समझता हूँ कि आप कोई भी स्टॉक खरीदें या बेचें, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र ज़रूर मशवरा कर लें। Thanks for watching this video.